नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही good living चैनल पे और भाई जो आज का प्लांट है बिल्कुल विंटर स्पेशल प्लांट है। और इस प्लांट को दोस्तों आप विंटर में ही नहीं ग्रो कर सकते, एवरग्रीन पौधा है, लेकिन फ्लावरिंग जो इस पे होती है वो विंटर में होती है और इसमें बहुत सारे कलर आते हैं दोस्तों। एक हाइब्रिड वैरायटी भी आती है, उसमें तो बहुत अनगिनत कलर होते हैं इसके, लेकिन जो आपकी सिंपल वैरायटी है उसमें आपके पास दो चार ऑप्शन ही होंगे बस। तो ये प्लांट दोस्तों जैसे कि आप देख ही रहे हो कि डेकोरेशन के भी खूब काम आता है, हैंगिंग बास्केट में भी आप इसको लगा सकते हो। और तीसरा भाई जो मैं करती हूँ, जो मेरे बड़े-बड़े प्लांट होते हैं ना, उनकी सोइल को कवर अप करने के लिए भी इसको लगाती हूँ, क्योंकि सुकुलेंट्स फैमिली के जो प्लांट होते हैं दोस्तों उनका रूट सिस्टम इतना कोई डेवलप नहीं होता, बाहर की तरफ ही ज़्यादा ग्रो करते हैं वो। और इस तरह से डेकोरेशन के लिए भी आप इसको यूज़ कर सकते हो, जिसको कि होम डेकोर का और गार्डनिंग का शौक है, तो दोनों शौक आपके पूरे हो जाते हैं इस प्लांट से, क्योंकि एवरग्रीन है ये, हमेशा रहता है ना, इसके कोई खास पत्ते वत्ते झड़ते, कोई हाँ बीच बीच में मैच्योर हो गया देखो वो तो हटे झड़ेगा ही, लेकिन ऐसा कोई पतझड़ वाला काम इसमें नहीं होता। तो इस प्लांट को तो भैया आपको जरूर लगाना चाहिए, ऐसे पौधे तो जरूर लगाने चाहिए जो आपका इतना टाइम भी नहीं मांगते, कोई केयर नहीं मांगते, बेचारे अपने आप से ही इतने बढ़िया तरीके से उगते हैं, कोई इसमें कटाई छटाई की भी कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। हाँ अगर आपने एक बढ़िया सी शेप देनी है तो भी आप जो आपकी स्टेम निकली है उनसे नए नए प्लांट बना सकते हो। इतना इजी टू ग्रो प्लांट है ये। और सुकुलेंट फैमिली का होने के नाते दोस्तों इसमें कोई पानी की भी समस्या नहीं होती गर्मियों में, हल्का फुल्का जैसे आप और पौधों को पानी देते हो वैसे देते हो। और जब समर सीजन ख़त्म हो जाता है तब तो आप इसको भले ही दो ना दो, आ, इसकी पत्तियों में इतना मॉइस्चर होता है कि इसका काम चल जाता है। तो इस तरीके से आप इसको होम डेकोर के लिए भी लगा सकते हो, हैंगिंग बास्केट में हैंग करके भी आप इसको लगा सकते हो। और तीसरा भी छोटे-छोटे से प्लांट जो आप चाहते हो कि आपकी सोइल को कवर अप करके रखें, इवेपोरेशन ना हो गर्मियों में, तो भी आप इसको ग्रो कर सकते हो। और ये देखो कितने सारे उगे हुए हैं इधर, और इस टाइम जैसे इसका सी, सीजन आने वाला है तो ये और ज़्यादा फैल रही हैं। ये देखो अब क्योंकि जो हमारे समर के लगे हुए थे इनमें तो फ्लावरिंग कम हो जाएगी, इनकी तो कटाई छटाई होगी। तो अब ये जो हमारे एवरग्रीन पौधे हैं हमेशा हरे भरे रहते हैं इस तरह के सुकुलेंट्स के, तो इन्हीं से ही हमारी जो गार्डनिंग है वो आगे चलेगी, क्योंकि सीजनल प्लांट जो विंटर के भी लगाएंगे हम वो भी थोड़े टाइम के लिए होंगे, लेकिन ये जो पौधे हैं ना दोस्तों ये हमेशा आपके गार्डन में बने रहते हैं। कभी भी आपका गार्डन ग्रीनरी के बगैर नहीं रहता अगर आप इस तरह के पौधे भी बीच-बीच में ऐड कर लेते हो। और सबसे बड़ी बात कि अगर आप चलो सीजनल प्लांट लगाने के भी शौकीन नहीं है, अगर आपने इनको हैंगिंग बास्केट में लगा रखा है, वैसे डेकोर के लिए लगा रखा है, तो भी अब इन पे फ्लावरिंग होगी होगी। और जब फ्लावरिंग ख़त्म हो जाए तो अपना ये पौधे तो वैसे रहने रहने ही रहने हैं ग्रीनरी फिर भी आपके गार्डन में बनी रहेगी। तो सीजनल प्लांट के बजाय दोस्तों, अगर आप इस तरह के प्लांट भी अपने गार्डन में ऐड करते हो तो देखो ग्रीनरी के साथ साथ एक जो डेकोरेशन होती है घर की, गार्डनिंग की तो वो भी आप इससे कर सकते हो। ये देखो मैंने कई सारे ऐसे डेकोर आइटम्स में ना इनको लगा रखा है और मुझे कुछ नहीं करना पड़ता है इनके साथ, हमेशा हरे भरे बने रहते हैं, चाहे मैं कोई नया प्लांट लगाऊं ना लगाऊं, फिर भी जैसे जिसको गार्डनिंग का शौक है वो कुछ ना कुछ लगा ही देता है। जैसे अब ये जो गर्मियों के पौधे भी इनके साथ साथ लगे हुए हैं, चाहे इन पे फूल आए ना आए, लेकिन ग्रीनरी तो बनी रहेगी। और साथ में भी मैं इसके सीजनल प्लांट भी ग्रो कर देती हूँ, जैसे गर्मियों में पर्सलेन पोर्चुलाका की ऐसी स्टेम घुसा देती हूँ ताकि फ्लावरिंग भी होती रहे गर्मियों में। और ये प्लांट तो वैसे ही पूरी बास्केट को कवर अप कर लेते हैं, या कोई भी आपका आइटम हो बहुत आसानी से कवर करते हैं। ये देखो हैंगिंग बास्केट टंगी हुई है ना जो, देखो कितनी भर रही है इनसे ये। और इसके साथ साथ भाई देखो ये बेबी सन रोज भी लगे हुए हैं, वो मेरी आदत है फुल करने की किसी भी चीज़ को। ये देखो बेबी सन रोज भी लगे हुए हैं, हैंगिंग बास्केट में लगे हुए हैं ये कैलन कोई। और ये देखो ये नीचे भी फैल रहे हैं। तो पूरी की पूरी बास्केट को अगर आप कवर अप करना चाहते हो और बार बार बदलना भी नहीं चाहते ना, तो तो भाई ये बेस्ट प्लांट है। और सबसे बड़ी बात भी केयर भी नहीं मांगते, कोई इनको इतने पानी की भी जरूरत नहीं है जो आपको ये हो पानी की समस्या है। और इसको तो कोई इतना कोई स्पेस भी नहीं चाहिए। अब ये देखो टांग ही रखी है मैंने भी कि आपके पास स्पेस की कमी है, कैसे भी लगा लो इसको, छोटे छोटे गमलों में भी लगा देते हो, बालकनी में रख देते हो, डेकोर के लिए कोई आपने स्टैंड बनवा रखा है उसमें भी अगर आप इनको लगा के रखते हो तो कितना हरा हरा लगता है। तो मैंने तो भाई बहुत जगह लगा रखे हैं ये। और जब भी मैं इनकी कटाई छटाई करती हूँ मैं कभी भी इनको नहीं फेंकती, क्योंकि इतने सुंदर पौधे हैं ये। तो जो मेरे बड़े पौधे भी लगे होते हैं ना, वहाँ पे भी हल्की सी इसकी स्टेम घुसा के छोड़ देती हूँ और नए नए प्लांट फिर इसके बन जाते हैं और सोइल को भी कवर अप करने के लिए बहुत काम आते हैं ये। क्योंकि मैं कोई इस वजह से ही नहीं बता रही कि विंटर आ रहे हैं तो आपको लगाना चाहिए, इन पौधों को तो देखो आपको लगाना चाहिए। और तीनों ऑप्शन मैंने बता दिए कि इस तरह से आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हो जैसे लगे हुए हैं, ये देखो है ना कितने सुंदर लग रहे हैं, कितनी अच्छी तरह से इन, इन्होंने बास्केट फुल कर रखी है, ये देखो। और बहुत जल्दी ग्रो करते हैं ये। और दूसरी बात, हैंगिंग बास्केट के साथ साथ होम डेकोर के लिए भी आप इसको लगा सकते हो, जैसा कि मैंने अभी दिखाया था, जो मैंने छोटे छोटे स्टैंड बनवा रखे हैं, कुछ भी बनवा रखा है डेकोरेशन के लिए, तो उनमें भी ये पौधे बहुत अच्छे लगते हैं। और सबसे इजी टू ग्रो प्लांट है, इसकी जब आप कोई भी स्टेम तोड़ के लगा देते हो तभी ये प्लांट थोड़े दिन में ही तैयार हो जाते हैं, बहुत जल्दी फैलते हैं।
और तीसरा जो मैंने आपको ऑप्शन बताया था बड़े पौधों को कवर अप करने के लिए, तो बड़े पौधों को भी ये बिल्कुल नुकसान नहीं पहुंचाते, क्योंकि इनका रूट सिस्टम इतना डेवलप नहीं होता कि आपके बड़े प्लांट की कोई इतनी एनर्जी लेंगे ये या इतना कोई न्यूट्रिशन लेंगे, क्योंकि जड़ें इनकी बहुत हल्की सी होती हैं, हल्का सा मॉइस्चर भी मिल जाता है ना इनको और एक टच सा मिल जाता है सोइल का, तब भी ये बड़े आराम से ग्रो हो जाते हैं। ये देखो स्टैंड पे भी कितने सुंदर लग रहे हैं, है ना। बिल्कुल देखो भरी भरी सी बास्केट हो रही है। और इनके साथ तो मैंने भाई बहुत सारी चीज़ें भी लगा रखी हैं, कहीं जेड प्लांट लगा रखे हैं, कहीं बेबी सनरोज लगा रखे हैं, मन मनी प्लांट लगा रखे हैं मैंने इनके साथ, ये सिंगोनियम लगा रखा है देखो, है ना। तो इस तरह से भी आप डेकोरेशन कर सकते हो, अदरवाइज तो ये खुल, खुद ही भर लेंगे पूरी बास्केट को, लेकिन अगर आप और भी चीज़ें इन पे लगा देते हो ना तो देखो कितना अच्छा लुक आ रहा है इसका देखने में भी, है ना। और बहुत सुंदर लगता है दोस्तों जब आप कोई भी चीज़ लगाते हो ना, वो बिल्कुल एकदम फिल हो जाती है ग्रीनरी से, तो और भी सुंदर उसका लुक भी आता है, हमें भी सेटिस्फेक्शन मिलती है कि हाँ जिस पर्पस के लिए हमने लगाए थे ये, वो पर्पस हमारा पूरा हो रहा है। ये देखो कितने अच्छे लग रहे हैं ना, बहुत सुंदर लगते हैं ये। और इसी तरीके से दोस्तों आप और भी प्लांट्स की कटिंग इस टाइम लगा सकते हो। मैं तो खैर लगाती रहती हूँ, कुछ मैं फेंकती नहीं, ना कोई बीज फेंकती, ना मैं कोई स्टेम फेंकती लगाने लायक हो तो। तो उम्मीद है यहाँ तक आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर किया करो, ताकि अच्छा लगे बनाने वाले को भी। और अगर आपके जैसे और भी शौकीन लोग हैं उनको भी आप शेयर कर सकते हो। और जिसको भी वेट ही रहता है वीडियोस का, कई लोग कहते हैं मैं एक आध दिन ना बनाऊं तो आपने वीडियो क्यों नहीं डाली, तो वो भाई चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि उनको पता लगता रहे कि वीडियो आ गई है। कई बार मैं डालती भी हूँ फिर भी कहते हैं कि नहीं डाली नहीं डाली, तो वो तो भाई आपको सब्सक्राइब करने से ही पता लगेगा। तो उम्मीद है आज का ये प्यारा सा प्लांट भी आपको अच्छा लगा होगा, वीडियो भी अच्छी लगी होगी, और ये गार्डनिंग की वीडियो देख के आपको बहुत सुकून मिल रहा होगा, बहुत अच्छा लगता है जिनको प्लांट्स का शौक होता है ऐसी वीडियो देख के। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी सुंदर से प्लांट के साथ, किसी अच्छे से टॉपिक के साथ। तो तब तक के लिए अपना भी ध्यान रखें, अपने पौधों का भी ध्यान रखें और अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें।